तो नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज गुरुवार 16 नवंबर सन 2023। दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश दुनिया का पहला चैनल है जो फंडामेंटल एनालिसिस और इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस के आधार पर आपको अग्रिम विश्लेषण प्रदान करता है। ग्रेन्स के अंदर चाहे गेहूं हो, मक्का हो, बाजरा हो या फिर चावल, इसके ऊपर लगातार अपडेट और विश्लेषण हम आप तक प्रस्तुत करते हैं। तिलहन, दलहन, मसाला, कपास, गवार सीड, सोना चांदी, कच्चा तेल और बेस मेटल्स के ऊपर देश का पहला चैनल। दोस्तों, आपको याद होगा हमने चावल के ऊपर यानी राइस के ऊपर लगातार आपको अपडेट दिए हैं जो कि सत्य साबित हुए हैं। अब एक महत्वपूर्ण खबर आपसे साझा कर रहे हैं कि भारत ने लगभग 5 लाख टन नए सीजन के बासमती चावल के निर्यात के सम, के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। जानिए पूरी रिपोर्ट विस्तार से। दोस्तों, इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे एक विनम्र अनुरोध, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल पे दी गई सभी जानकारियां आपको उपयोगी और अच्छी लगती है तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आप Facebook पे देख रहे हैं तो इसको पेज को यानी Facebook पेज को लाइक के साथ साथ आप फॉलो अवश्य करें ताकि हर सूचना आप तक सबसे पहले पहुंचाई जा सके। खबर निकल के आ रही है कि भारत ने यूरोप और मध्य पूर्व यानी मिडिल ईस्ट में कुछ बड़े खरीदारों की मजबूत मांग को कैनकैश करने के लिए लगभग 5 लाख मैट्रिक टन नए सीजन के बासमती चावल के निर्यात के अनुबंध किए हैं। गौरतलब है कि भारत एनुअल लेवल पर यानी वार्षिक रूप से 4 मिलियन टन से अधिक बासमती चावल का निर्यात करता है कि और भारतीय चावल अपनी फ्रेगरेंस यानी सुगंध के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है और साथ साथ Iran, Iraq, Yemen, Saudi Arabia, संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त राज्य अमेरिका सहित अनेक देशों को भारतीय बासमती चावल का निर्यात होता है। यूरोप भी भारतीय चावल का एक बड़ा बाजार माना जाता है। गौरतलब है कि घरेलू चावल की घरेलू कीमतों को स्थिर करने के लिए जून में जून 2023 में गैर बासमती सफेद चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने के बाद भारत ने अगस्त में बासमती की विदेशी बिक्री के लिए 1200 डॉलर प्रति टन का न्यूनतम मूल्य यानी मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस निर्धारित की थी। उसके बाद भारतीय बाजार चावल बाजार परेशानियों में आ गया था। हालांकि न्यूनतम मूल्य में ने प्रीमियम किस्म के निर्यात में बाधा उत्पन्न की थी और किसानों के पास नए सीजन के चावल का बहुत बड़, बहुत बड़ा भंडार जमा हो गया था। इसलिए सरकार ने पिछले महीने बासमती निर्यात के लिए जो न्यूनतम मूल्य को घटाकर 950 डॉलर प्रति टन कर दिया है। इससे भारतीय चावल के दाम अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में काफी कॉम्पिटिटिव हो गए हैं और भारतीय चावल का निर्यात पुनः बड़े स्तर पर होने की संभावना बन गई है।
गौरतलब है कि भारत की नई बासमती चावल की फसल काफी अच्छी है और व्यापारियों ने कहा है कि हमने लगभग पांच लाख मैट्रिक टन के निर्यात के सौदे किए हैं। गौरतलब है कि आमतौर पर सितंबर और अक्टूबर में नई फसल के ऑर्डर मिलना शुरू हो जाते हैं, लेकिन 1200 डॉलर प्रति मैट्रिक टन की महंगी मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस के लिए भारतीय चावल का निर्यात मुश्किल हो गया था। लेकिन अब भारतीय चावल के दाम आकर्षक होने से और क्वालिटी अच्छी होने की वजह से भारतीय चावल पुनः निर्यात के लिए काफी आकर्षक हो गया है। दोस्तों, निर्यातकों ने कहा है कि भारतीय व्यापारियों ने 1000 डॉलर से 1500 डॉलर प्रति मैट्रिक टन के बीच बासमती निर्यात के चावल के सौदों पर हस्ताक्षर किए हैं। शीर्ष बासमती चावल उत्पादक राज्य हरियाणा ने के एक प्रमुख निर्यातक का कहना है कि टर्की, इराक और सऊदी अरेबिया इस साल अब तक चावल के सबसे बड़े खरीदार माने जा रहे हैं। 950 डॉलर प्रति मैट्रिक टन की मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस के बावजूद ऐसा लगता है कि हम अपनी सामान्य एनुअल जो एक्सपोर्ट होगा वो लगभग 4 मिलियन मैट्रिक टन से अधिक होने की संभावना बन गई है। दोस्तों, चावल के दाम नवंबर और दिसंबर में महत्वपूर्ण रह सकते हैं। आपको याद होगा जब सरकार ने 1200 डॉलर मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस की दाम तय किए थे, उस वक्त भी हमने आपको कहा था कि चावल के दाम बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, नवंबर और दिसंबर महीने में चावल के दाम क्या आगे बढ़ बढ़कर रहेंगे या फिर आएगी बड़ी गिरावट, क्योंकि ऊंचे दाम के बाद अक्सर बाजारों में करेक्शन देखने को मिलता है। तो दोस्तों, गेहूं, मक्का, बाजरा, दलहन, तिलहन, मसाला, इन सभी की विशेष रिपोर्ट एक ही सब्सक्रिप्शन में आप तक उप, उपलब्ध है। आज आ, आज ही आप संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.